ब्रॉक लेस्नर वर्सेस रोमन रेंग्स के क्राउन जुएल 2021 के मैच में क्या बड़ा टुस्ट आ चुका है बिग ए की क्यों होने वाली है टाइटल रेंज जल्द ही खतम हमें WWE सूपर शो नवंबर में होने वाले मैच इस अभी से कौन से देखने को मिलेंगे क्या कहा केन वेलासकस ने साथ में कौन हो सकता है अगला WWE चैंपियन करेंगे दोस्तों ये सब इस वीडियो में रिवील मेरा नाम मैंने दिश्वस्ट एन आप देख रहे हैं WWE हिंदी इंपारे चैनल सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं करंट WWE चैंपियन बिग ए के बारे में मंडे नाइट रॉक के चैंपियन है बिग ई दोस्तों पर बिग ई के लिए एक बुरी खबर अभी से सामने आने लगी है मंडे नाइट रॉक की रेटिंग्स लगा तार कम होती जा रही है और आकरी मंडे नाइट रॉक पे तो सिरफ 3700 टिकेट ही बिके और हमें रेटिंग इस भी काफी जादा कम TV की देखने को मिली जिससे दोस्तों WWE में खलबली मच चुकी है कि Big E ऐसे WWE Champion बिल्कुल फेल होते जा रहे हैं इसलिए हमें WWE में एक बड़ा decision देखने को मिल सकता है कि Big E अपनी WWE Championship जल्दी साल 2021 में हार जाए और हमें नया Champion Big E की जगा कोई और देखने को मिले क्योंकि जब भी हमें tickets की sale कम होती भी दिखेगी या TV ratings कम होती भी दिखेगी WWE सबसे पहले अपना Champion ही बदलता है इसलिए Monday Night Rock की ratings कम होने का मतलब है कि अगर यह ratings नहीं बड़ी तो Big E को अपनी WWE Championship जल्दी हारनी भी पड़ सकती है इसके बाद दोस्तों बात करते हैं WWE November महीने में हमें कई live events दिखाएगा जहाँ पे WWE Super Show इवेंट्स दिखाएगा यहाँ पे दोस्तों अभी से Roman Rings और Big E के अपोनेंट्स अनाउंस हो चुके दोस्तों WWE Super Show पे हमें Roman Rings के अपोनेंट के तौर पे Drew McIntyre देखने को मिलेंगे यानि कि November के महीने में Crown Jewel 2021 के बाद हमें Brock Leicester के बाद Drew McIntyre Roman Rings के खिलाफे फ्यूड में आते वे दिखेंगे क्योंकि यही मैचिस हमें Super Show लाइव इवेंट्स पे अनाउंस होते वे दिखे हैं साथ में Big E के अपोनेंट के तौर पे हमें यहाँ पे Bobby Lashley का नाम अनाउंस होता वाद दिखा है यानि कि Bobby Lashley गोल्ड बर के खिलाफ Crown Jewel पे मैच खेलने के बाद फिर से Title पिचर में वापस आने वाले हैं और वो Big E को WWE Championship के लिए चैलन्ज भी करेंगे यानि कि Roman Rings का अपोनेंट है Drew McIntyre और Big E के अपोनेंट होंगे Bobby Lashley इसके बाद दोस्तों बात करते हैं WWE के फॉर्मर सूपर स्टार केन वेलासकस के बारे में केन वेलासकस ने साल 2019-20 में धमाका मचा दिया था जब उन्होंने Brock Lesnar के खिलाफ WWE Championship मैच खेलने के लिए अपनी रिटन करी थी पर बजट कर्स के चलते केन वेलासकस को WWE ने साल 2020 में रिलीस कर दिया था दोस्तों केन वेलासकस पे एक बड़ी अपडेट आई की केन वेलासकर फिर से अपनी प्रोफेशनल रिसलिंग में रिटन करने वाले हैं और ये रिटन WWE में नहीं होगी दोस्तों हमें यहां पे केन वेलासकस की रिटन ट्रिपल ए में देखने को मिलेगी जहां पे वो मास्क पहन के रिसलिंग करेंगे यानि की दोस्तों हमें केन वेलासकस जैसा बड़ा फाइटर प्रोफेशनल रिसलिंग में रिटन करते हैं तो दिखेगा पर WWE में नहीं दिखेगा इसके लावत दोस्तों हमारे पास एक बड़ी अपडेट आई है रिज हॉलेंड के उपर जो पहले NXT के सुपर स्टार थे पर साल 2021 के ड्राफ्ट में हमें रिज हॉलेंड इस NXT से Friday Night SmackDown में ड्राफ्ट होते वे दिखे रिज हॉलेंड को दोस्तों WWE की मैनेजमेंट खासी पसंद कर रही है और उन्हें Friday Night SmackDown में ड्राफ्ट करने का मतलब है कि WWE की मैनेजमेंट और विंस मिकमैन का रिज हॉलेंड को देखके ये मानना है कि ये फ्यूचर सुपस्टार है और ये चैंपियन मैटीरियल है दोस्तों WWE चल्दी ही हमें रिज हॉलेंड को कोई ना कोई चैंपियशिप देती भी दिखेगी डेव मेल्टर के अकॉर्णिंग साल 2022 में हमें रिज हॉलेंड पहली बार WWE में चैंपियन बनते वे दिख सकते हैं वो United States चैंपियशिप या Intercontinental चैंपियशिप हमें साल 2022 में च बैकी लिंच के बारे में चिन्हों ने अपना रियक्शन WWE Crown Jewel 2021 पे होने वाले ट्रिपल थ्रेट मैच में दे दिया Crown Jewel पे होने वाले इस ट्रिपल थ्रेट मैच के बारे में बैकी लिंच ने कहा कि वो अपनी SmackDown की Women's Championship को बियांका बैल एयर और शाशा बैंक से खिलाफ डिफेंड भी करेंगी और चीतेंगी भी इस पे कोई डाउट नहीं है पर दोस्तों बैकी लिंच ने कहा कि शाशा बैंक्स ब्यांका बैले और बैकी लिंच इस इंडरस्ट्री की सबसे तीन बड़ी सूपर स्टार है चाहे वो फीमेल और मेल सूपर स्टार क्यों ना हो इस इस चैंपेशिप मैच में शाशा बैंक्स और बैंका बैले एर को हरा के ही रहेंगी इसके बाद दोस्तों बात करते हैं कि नवंबर महिने में सर्वाइवर सीरिस के बाद हमें एक बड़ा चेंज होता वा नजर आएगा WWE ने ओफिशली अनौंस कर दिया है कि 29 नवंबर 2021 के मंडे नाइट रॉक के एपिसोड पे हमें रोमन रेंग्स लाइव ओडियन्स के सामने परफॉर्म करते हैं दिखेंगे ये दोस्तों WWE ने इसलिए करा है क्योंकि सिर्फ 9 दिन बाद ही All Elite Wrestling का Dynamite Show भी इसी एरीना में होना है और Dynamite Show के टिकेट्स लगातार विक रहे हैं पर Monday Night Rock के टिकेट्स नहीं विक रहे थे इसलिए WWE ने Monday Night Rock के लिए Roman रेंग्स को अनौंस करा है ताकि Tribal Chief की वज़ा से Monday Night Rock के टिकेट्स कुछ विक सकें अब बात करते हैं दोस्तों Roman रेंग्स वर्सिस Brock Lesnar के Crown Jewel 2021 के सबसे हारनिट ब्रॉक लेस्नर अपनी रिटन के बाद अगले युनिवर्सल चेंपियन बन जाएंगे पॉल हेमन ब्रॉक लेस्नर का साथ देंगे और Roman Rings को धोका देंगे दोस्तों रीसेंट अपडेट्स के अकॉर्डिंग सबसे पहले Ringside News ने रिपोर्ट करा है कि नए रिपोर् पूरे साल 2021 में हमें Roman Rings सी ऐसे युनिवर्सल चेंपियन देखने को मिलेंगे यानि कि दोस्तों ब्रॉक लेस्नर को Roman Rings से हारना पड़ेगा साथ में दोस्तों बड़ी अपडेट भी ये आई कि Crown Jewel 2021 के बाद ब्रॉक लेस्नर स्मैक टाउन की जगा हमें Monday Night Raw के सूपर स्टार क में कहीं भी जा सकते हैं पर फ्राइडे नाइट स्मैक टाउन को ब्रॉक लेस्नर क्राउन जोल 2021 के बाद छोड़ देंगे और ब्रॉक लेस्नर ऑफिशली हमें Monday Night Raw के सूपर स्टार के तौर पर देखने को मिलेंगे जहां पर वह अपना फ्यूड बॉबी लेस्ली के पूछना ही पूछना चाहेंगे क्या आपको लगता है कि रोमन रिंग साल 2021 के एंड तक की युनिवर्सल टाइटल अपने पास रख पाएंगे या ब्रॉक लेस्नर रोमन रिंग से युनिवर्सल चैंपरशिप छीन लेंगे आप अपना ओपीर नमरे कमेंट सेक्शन में ज शुक्रिया हमाचनों के सब्क्राइब करें शेर आपका बहुत बहुत धन्यवाद